हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे राजमा, एकदम होटल जैसा राजमा बना के और तैयार करेंगे फ्रेंड्स। और बनाना बहुत इजी है और ना ही इसमें कढ़ाई की आपको ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको पैन की ज़रूरत पड़ेगी। हम इसे सिंपल भगोना जो होता है जिसमें हम दूध गर्म करते हैं, बस उसी में हम आज ये राजमा बना के और तैयार करेंगे। और ये राजमा चावल मैंने सर्व किया है, देख सकते हैं इसका सर्व करने का अंदाज़ देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है। ये राजमा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो आप मेरे इस तरीके से बना के एक बार ट्राई करिए। रेसिपी बिल्कुल सिंपल है, जो कि आपके घर के ही सामानों से ये राजमा बन के तैयार हो जाएगा। इतना परफेक्ट ये राजमा बनेगा फ्रेंड्स कि आप हर बारी ये वीडियो देखेंगे और इस राजमा को बना के और ट्राई ज़रूर करेंगे। तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने किचन Pratyansh Kitchen में। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको राजमा लेना है। राजमा आपको रात भर भिगा के रख देना है फ्रेंड्स। और मैंने देखिए रात भर भिगा के रखा है ये राजमा। बिल्कुल ये जो नया राजमा आता है ना, वो मैंने राजमा लिया है। अगर आप पुराना, पुराने साल जैसे बहुत साल के हो जाते हैं, दो तीन साल पुराना, वो राजमा गलने में थोड़ा टाइम लगता है। लेकिन जो नया राजमा निकलता है, जैसे इसी साल का राजमा है, तो वो बहुत जल्दी पक के और तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे आपको जितना राजमा लेना है उसे दो गुना पानी डालना है, मतलब राजमा के ऊपर तक आपको पानी डालना है फ्रेंड्स। और उसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे या फिर थोड़ा सा कम भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने गरम मसाले, खड़े मसाले में लिया है एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और ये एक बड़ी इलायची जो तोड़ रहे हैं और उसी में ये टपक गया, गिर गया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद से इस प्रेशर कुकर का हम ढक्कन लगा देंगे फ्रेंड्स। जो भी खड़े मसाले आपको पसंद ना हो उसे आप स्किप कर सकते हैं। इसे हम गैस पे रख देंगे और मैंने हाई फ्लेम पे दो सीटी लगाई है, लो फ्लेम पे एक सीटी लगाई है फ्रेंड्स। और उतने में जो हमारा राजमा एकदम सॉफ्ट होके और तैयार हो जाएगा। तो एक सीटी लग चुकी है, तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे फ्रेंड्स। दो फ्लेम, दो सीटी पहले ही लग चुकी है। तो यहाँ पे हम राजमा का जो मसाला है वो बना के तैयार करेंगे। तो सबसे पहले आपको एक चम्मच हल्दी पाउडर लेना है, एक चम्मच धनिया पाउडर लेना है, आधा छोटा से भी कम जीरा पाउडर आपको लेना है। उसी के साथ यहाँ पे डाल देंगे ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ये लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। तीखा आप अपने अनुसार एडजस्ट करें। और यहाँ पे कसूरी मेथी मैंने डाल दिया है, यहीं पे डाल दिया है फ्रेंड्स। और इसमें थोड़ा पानी डाल के और अच्छे से मिक्स करेंगे और इस मसाले को फूलने देंगे, मतलब इसके अंदर पानी अपने अंदर अब्जॉर्ब करेगा और ये जो मसाले बनते हैं ऐसे काफ़ी टेस्टी वो सब्ज़ी बन जाती है। तो इसे हम साइड में करते हैं। और यहाँ पे मैंने भगोना लिया है फ्रेंड्स, यहाँ पे कढ़ाई हमने यूज़ नहीं करी है। तो यहाँ पे हम तेल डाल देंगे और तेल में हम डालेंगे वन टीस्पून जीरा, एक छोटा चम्मच, और उसके बाद से तीन से चार लौंग मैंने डाला है और दो हरी इलायची जिसको खोल लिया है मैंने। बस इतने ही खड़े मसाले मैंने यूज़ किए हैं फ्रेंड्स यहाँ पे, क्योंकि मैंने प्रेशर कुकर में भी कुछ खड़े मसाले डाले थे। तो बस यहाँ पे मैंने तीन ही चीज़ यूज़ करा है। जब ये अच्छे से चटक जाए तो उसके बाद से हम इसमें रफली कट किए हुए चार मीडियम साइज़ के प्याज डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे ट्रांसपेरेंट होने तक पकने देंगे। बहुत ज़्यादा आपको लाल नहीं करना है फ्रेंड्स, इस बात का आप खास ध्यान रखें। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपको ट्रांसपेरेंट जैसा दिखने लगा होगा, बहुत ज़्यादा हमने इसे ब्राउन नहीं किया है, देख सकते हैं। तो इसमें डाल देंगे कुटी हुई लहसुन और अदरक। आप पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ताज़ा कूट के आप डालेंगे ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप वैसे ही कूट के ही डालें, मैं आपको सजेस्ट करूँगी। और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका कच्चापन जब तक ना निकले तब तक हम उसे पकने देते हैं। और इस इधर प्रेशर कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है तो इसे हम खोल के और देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं जो राजमा है वो पका है कि नहीं। तो फ्रेंड्स एक चम्मच से हम चेक कर लेते हैं और ये देख सकते हैं अब जो हमारा राजमा है फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा फट से गए हैं। मैंने बस तीन ही सीटी लगाई है और देख सकते हैं ये राजमा काफ़ी अच्छे से गल से गए हैं, लेकिन इसकी सब्ज़ी एकदम परफेक्ट बनेगी क्योंकि हमने प्रेशर कुकर में फिर तो बिठाना नहीं है, भगोने में डालकर बनाना है, तो एकदम परफेक्ट इसकी सब्ज़ी बनके और तैयार होगी। और ये देख सकते हैं इसका कच्चापन चला गया अदरक और लहसुन का, तो इसमें हम डाल देंगे जो हमने मसाले भिगा के रखे थे वो डाल देंगे। और फ्रेंड्स इसे मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपका राजमा थोड़ा सा कच्चा रह जाता है या पका नहीं अच्छे से तो फिर से उसे आप सीटी लगा ले, वो इसलिए नहीं पका होगा क्योंकि वो पुराना शायद राजमा हो। और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। ये जो ड्राई मसाले होते हैं फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं भूनने में। और देख सकते हैं तेल काफ़ी अच्छे से रिलीज हो चुका है। तो यहाँ पे हम टमाटर डाल देंगे। यहाँ पे मैंने चार टमाटर भी लिए हैं मीडियम साइज़ के और पेस्ट बना के मैंने डाल दिया। आप चाहें तो रफली कट करके भी और डाल सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन पेस्ट सही रहेगा मेरे ख्याल से। और इसमें टमाटर के डालते ही हम नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रहे कि नमक आपको यहाँ पे ध्यान से डालना है क्योंकि हमने पहले भी राजमा पकाते समय नमक ऐड किया था। और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से चारों ओर तेल रिलीज़ हो गया है, मसालों ने अपने तेल को रिलीज़ कर दिया है। मसाले काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स मसाले अच्छे से भुन चुके हैं तो इसमें अपने राजमा को डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और उसके बाद से इसे धीमी आंच पे हम पकने देंगे। फ्रेंड्स तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, देख सकते हैं, और इसको हम कवर कर देंगे। उससे पहले हम यहाँ पे ये कम तीखी हरी मिर्च है, इसको मैंने बीच से कट कर दिया है, उसके बाद से डाल दिया है। काफ़ी अच्छे लगते हैं ये राजमा में। आप यहाँ पे अदरक के लरछे भी डाल सकते हैं बारीक कट करके, इसे ढक के हम पकने देते हैं।
और ये देख सकते इसे पकाते हुए मुझे सात से आठ मिनट हो चुके हैं। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाया है, देख सकते हैं। थोड़ी देर हम इसे और पका लेंगे क्योंकि ये ठंडा होने के बाद इसकी जो ग्रेवी है फ्रेंड्स और भी ज़्यादा थिक हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने तीन मिनट और पका लिया है फ्रेंड्स और इसमें ऐड करेंगे हम मैगी का मसाला, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और आप चाहें तो यहाँ पे मैगी मसाला की जगह गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट हम पकने देंगे और इसके बाद से हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और इसमें डाल दिया है फ्रेश हरे धनिया की पत्ती और उसके बाद से इसे मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमारे जो राजमा है कितने टेस्टी दिख रहे हैं, बिल्कुल होटल की तरह या फिर होटल से भी अच्छा। और ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं आपको ये पंद्रह मिनट बाद दिखा रही हूँ, थोड़ा सा ये ठंडा हो गया है। और फ्रेंड्स इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट लग रहा है। आप इसे चावल के साथ एकदम मज़े से आनंद में खाएं। देखिए ये हमारा राजमा बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलें। Thank you for watching this video.